Hello friends, आज हम बनाएंगे बैंगन का पकौड़ा, जिसे हमारे यहाँ पर begun chop या beguni भी बोला जाता है, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है। ये जो बैंगन के पकौड़े हैं आप स्नैक्स के तौर पर भी खा सकते हैं और या फिर साइड डिश के रूप में भी, क्योंकि दाल चावल के साथ ये बैंगन के पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। और ये टेस्टी और क्रिस्पी बैंगन के पकौड़े बनाने के लिए हमें चाहिए बैंगन। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बिना बीज वाला बैंगन। तो जब भी आप बैंगन लेने जाओ तो आप कोशिश करें कि बिना बीज वाला बैंगन ले। तो आप भी सोच रहे होंगे कि बिना बीज वाला बैंगन कैसे चूज करें। तो इसे पहचानने का सबसे आसान तरीका होता है कि बैंगन जो है बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है, जिनमें बीज नहीं होते हैं, और जिनमें बीज होते हैं वो थोड़े भारी होते हैं। तो आप पकौड़े के लिए हमेशा बिना बीज वाला ही बैंगन खरीदें। तो मैंने यहाँ पे हरे कलर का बैंगन लिया है, आप काला वाला बैंगन भी ले सकते हैं। और आप बैंगनों को पतले पतले स्लाइस में कट कर लेंगे। तो आप चाहे गोल गोल भी काट सकते हैं या फिर बीच में बैंगन को स्लाइस करके उसके फिर पतले पतले स्लाइस कट कर सकते हैं। चॉइस आपकी है। मैंने तो दोनों तरह से काट के दिखा दिया है। देख सकते हैं बैंगन में बिल्कुल भी बीज नहीं है, कितना सुंदर बैंगन है। तो बैंगन के जो स्लाइस है ना तो ज़्यादा मोटे होंगे और ना ही ज़्यादा पतले। बैंगन के स्लाइस की मीडियम थिकनेस रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ आधा बैंगन यूज किया है और आधा बैंगन से देखिए कितने सारे स्लाइसेस बन चुके हैं। पूरी फैमिली के लिए स्नैक्स तैयार हो जाएगा इस सिर्फ आधे बैंगन से। तो ये बैंगन के सारे स्लाइस को एक बर्तन में रख लेंगे और अब पानी से धो लेंगे। तो बैंगनों को ज़्यादा देर तक पानी में डुबो कर नहीं रखेंगे, वरना ये जो बैंगन है पानी ऑब्जॉर्ब कर लेगा और जो पकौड़े हैं बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। बस तुरंत पानी डालेंगे और पानी से निकाल लेंगे। अगर हम छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो बैंगन के जो पकौड़े हैं बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। और अब मैंने इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि बैंगन के अंदर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए और बैंगनों के अंदर थोड़ा सा फ्लेवर भी आ जाए। और अब एक बर्तन में ले लेंगे तीन चम्मच बेसन और दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से बैंगन के जो पकौड़े हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके डालेंगे, थोड़ी सी कलौंजी, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर आप खसखस भी ऐड कर सकते हैं, उससे टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाता है। तो पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर से थोड़ा पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक बैटर तैयार करेंगे, जिसकी कंसिस्टेंसी ना ज़्यादा पतली होगी ना ज़्यादा गाढ़ी होगी। बैटर बनके तैयार है, पर थोड़ी सी मुझे थिक लग रही है, इसलिए मैं एक चम्मच के करीब और पानी डालूंगी। और अब पंद्रह मिनट तक एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे, जिससे क्या होगा कि बेसन बहुत ज़्यादा फ्लफी हो जाएगा और जो बैंगन के पकौड़े हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे, एकदम फूले फूले बनेंगे। इससे हमें कोई भी सोडा और बेकिंग सोडा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। बैटर बन के तैयार हो गया है और इधर आप देख सकते हैं बैंगन के अंदर से कितना सारा पानी निकला है। इसे मैं फेंक देती हूँ। अगर आप ये वाला स्टेप स्किप कर देते हैं कि बैंगन में से पानी नहीं निकाला है, तो बैंगन जो है पकौड़े बनने के बाद फूले फूले तो बनेंगे, बट बहुत जल्दी सौगी हो जाएंगे। अगर आपने इस तरह से पाँच मिनट रख दिया और इसका सारा पानी निकाल दिया तो बैंगन के पकौड़े काफ़ी देर तक क्रिस्पी बने रहते हैं। और अब बैंगन का एक स्लाइस लेंगे और बेसन में डिप करेंगे, अच्छे से कोट करेंगे इसको और मीडियम हॉट ऑयल में इसे डाल देंगे। तो मैंने पहले ही तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था, तो एक के बाद एक इसी तरह से डालते जाएंगे जितने की कढ़ाई में आ जाए। इस तरह से छन्नी से ऊपर से तेल डालेंगे, जिससे क्या होंगे कि पकौड़े जो है वो फूलेंगे। एक साइड से एक मिनट तक सेकने के बाद दूसरी साइड से पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं कि दोनों साइड से कितने अच्छे से फूल चुके हैं। और अब दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब तक फ्राई करेंगे। तो अच्छा सा कलर आ चुका है, मैं इनको अब निकाल लेती हूँ। इसी तरह से बचे हुए जो बैंगन है उनको भी फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से कितने अच्छे से फूले हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी है।
की आवाज़ सुनो।
और ये क्रिस्पीनेस ज़्यादातर वो हमने जो फेंटा था उसके वजह से है और चावल के आटा डालने से। खाने में बहुत ही मज़ेदार है। आप लोग इस तरह से एक बार ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड्स। रेसिपी में आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछना फ्रेंड्स, अगर कुछ समझ में नहीं आया हो तो। क्रिस्पी करारी बैगन के पकौड़े के लिए एक लाइक जरूर कर देना फ्रेंड्स, और इसी तरह की नई नई और यूनिक रेसिपीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स। बनाओ खाओ मस्त रहो।